हेलो गाइस, मैं हूं Sooraj Kerketta और आप लोग देख रहे हैं सूरज मैथमेटिक्स। देखिए प्रश्नावली 1.3 का एक नंबर हल करेंगे। देखिए सवाल क्या बोल रहा है, दर्शाइए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो चलिए इसको कॉपी में समझते हैं। सवाल में बोल रहा है रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, तो हम लोग इसको उल्टा मान के चलेंगे। हम लोग मानेंगे माना रूट पाँच एक परिमेय संख्या है। रूट पाँच को हम लोग पी क्यू पी बट्टे क्यू के रूप में लिखेंगे, पी बट्टे क्यू। तो देखिए जहाँ क्यू ये वाला नॉट इक्वल टू जीरो, यानी कि क्यू जीरो नहीं हो सकता, तथा पी और क्यू का एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों तरफ वर्ग करेंगे इसको। तो लिखेंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो इसका वर्ग करेंगे रूट पाँच का, फिर इसका पी बट्टे क्यू का, ये तो रूट हट जाएगा, स्क्वायर है तो सिर्फ पाँच बच जाएगा, और यहाँ कितना हो जाएगा पी स्क्वायर बट्टे क्यू स्क्वायर। पाँच के नीचे कुछ नहीं तो एक है। तो क्या करेंगे, अब कोना कोनी गुना करेंगे, इसको इससे और इसको इससे। तो क्या हो जाएगा, पहले इसको इससे करते हैं, पी स्क्वायर बराबर इसको इससे करेंगे तो क्या हो जाएगा पाँच गुना क्यू स्क्वायर। तो हम लोग लिखेंगे अतः पी स्क्वायर में पाँच से भाग लगेगा। फिर लिखेंगे अर्थात पी में पाँच से भाग लगेगा। तो यहाँ लिखेंगे पी बराबर ये पाँच को लिखेंगे पाँच, ई क्यू स्क्वायर को हम लोग एम मान लेते हैं, एम यहाँ लिखेंगे माना। पी स्क्वायर के जगह में इसको रखेंगे, ये पूरे को क्या हो जाएगा पाँच गुना एम, पी का स्क्वायर है तो स्क्वायर दे देंगे, बराबर। अब क्या करेंगे, अच्छा गुना m के जगह पे क्या माने थे, क्यू स्क्वायर, तो यहाँ क्यू दे देंगे। अब क्या करेंगे, इसको गुना करेंगे तो कितना होता है, पच्चीस गुना एम स्क्वायर। ये पाँच को उठा के इधर कर देंगे तो भाग में आ जाएगा पाँच बराबर ई क्यू स्क्वायर। पाँच से कटेगा पाँच से पच्चीस, तो कितना बच गया, पाँच गुना एम स्क्वायर बराबर क्यू स्क्वायर। अतः क्यू स्क्वायर में पाँच से भाग लगता है। फिर लिखेंगे अर्थात, अर्थात क्यू में पाँच से भाग लगता है। लिखेंगे यह तथ्य का विरोधाभास है। लिखेंगे अतः हमारा मानना गलत है। तो क्या हो जाएगा, अर्थात रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। देखिए दोस्तों, हम लोग को यही लाना था कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, तो हम लोग उल्टा मान के चले थे। और देखिए पी क्यू के रूप में दर्शाए ये तो उसमें भी नहीं आया, तो हम लोग का क्या हो गया, रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। यही निकालना था। धन्यवाद दोस्तों।